उत्तर प्रदेश राजाशी टंडन मुक्त विश्विद्याले के बी ए हिंदी या एकल विशेस नातक हिंदी के इस पार्ठिक्रम अभी विन्यास परामर्श सत्र में आप सभी शिक्षार्थियों का हार्दिक स्वागत है मैं प्रॉफिसर रुची बाजपेई इस विश्विद्याले की मानुकी विद्याशाखा के अंतरगत हिंदी विशे में आचार के पतपर कारे रत हूँ और आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं इस बीए हिंदी कारिक्रम के पार्ठिक्रम UGHI 103 या UGHI 3 Old या CSS HI 03 पर जिसका की शीर्शक आप लोग देख रहे हैं हिंदी साहित्ति का इतिहास एवं साहित्ति परिचे अब मैं स्लाइट्स में दिखाई पढ़ने वाले इस प्रश्ण पत्र के पार्ठिक्रम के साथ साथ विभिन खंडों इवा मिकाहितं में आपको कैसे अध्यन करना है यह बताऊंगी इस प्रठिक्रम के प्रथम खंड से लेकर आठवे खंड तक हिंदी साहित्ति के इतिहास से सम्बंधित हैं आप देख हुए है फिरपक्तिकालीन कावे पर है उसके बाद है भक्तिकालीन गावे की जवांतर धराय उनári से श 관huhण भक्तिकावे धरा तें से राम हं sì । पर चर्चा इसके इंतर गत आती है आपके पाठिक्रम में ति रीती कालीन कावे इसके विभिन आयाम आधुनिक साहिते इसमें गध्य और कविता दोनों का यूग है आधुनिक यूग उस पर भारते इंदी विवेदी यूग आधुनिक हिंदी कावे चायाबाद, इसमें और दर्शम खंड है उसमें साहिते और उसके अंगों की चर्चा की गई है तो नवें और दसमें खंड में साहिते इवं उसके अंगों का जो परिचय है उसमें से नवम खंड में से रस के लावा अन्निकाईयों की चर्चा हम लोग में हिंदी के प्रश्ण पत्र है स साहिति सिध्धान्त और समालूजना की अंतरगत करेंगे, जो की MAHI 109 या MAHI 8-old नामक प्रश्ण पत्र है, लेकिन इस जो UGHI 3 का पाठिकरम जो है, जिसके हम लोग समय वरत्मान में चर्चा कर रहे हैं, उसमें हम लोग नवम खंड से रस की चर्चा यहां पर करेंगे, इसक करने जा रहे हैं, इस पाठिकरम में जैसा कि आपने देखा कि पहले खंड से लेके आठ्वे खंड तक विदिमान हिंदी साहित्य का इतिहास है, उसको हम सुविधा की दृष्टी से अगर बांटें, तो तीन भागों में बांटके उनकी चर्चा कर सकते हैं, स्लाइड में आप देखिए, इसमें प्रतम भाग है हिंदी साहित्य के उद्भों से लेकर रितिकाल तक, दूसरा है आधुनिक साहित्य जिसमें भारतें दियुक से उत्तर छायावाद तक हम लोग ले सकते हैं, और तीसरा भाग प्रगतिशील कावे से आधुनिक हिंदी ग स्लाइस के इन विभिन आयामों पर चर्चा, चूंकि MA हिंदी प्रतम वरश के पाठिकरम, MA HI 106, MA HI 02 Old के अंतर गत पहले ही की जा चुकी है, जिससे इस पूरे आठ जो आपके खंड हैं, पहले से का आठ गंड तक, उसके विशह सामगरी को उससे देखकर आप पढ़ सकते है और शेश के लिए UGHI 103 और 03 Old का पाठिकरम है, उसके खंड 9 और 10 के लिए विशेश रूप से रस्चन नलंकारों के संदर्ब में हम लोग यहाँ बात करने जा रहे हैं अब पहले हम लोग रस पर चर्चा करते हैं, जिसके इंतगर्त हम लोग बात करेंगे तो पहले यह देख लेते हैं कि रस किसे कहते हैं कविता, कहानी, उपन्यासादी को पढ़ने या सुनने इवं नाटक को देखने से जिस आनंद की अनुभूती होती है उसे रस कहते हैं संस्कृत में रस शब्द की विद्पत्ती है रस्यते असव इती रसा अर्था जिससे आस्वाद मिले वही रस है भारती का विशास्त्र में रस पर शास्त्री रिष्टी से विचार करने वाले अनेक आचारे हुएं जिन में सरप्रधम आचारे भरत मुनी का नाम आता है उनका प्रसिद गरंप नाटिशास्त्र है, जिसमें उन्होंने रस की निश्पत्ति के विशे में अपना यह सूत्र दिया है विभावानु भाव व्यभिचारी सयोगाद रस निश्पत्ति ही अर्थात इस्थाई भाव से विभाव, अनुभाव, एवन विविचारी भाव का सयोग होने पर रस की निश्पत्ती होती है अन्नी शब्दों में हम इस प्रकार कह सकते हैं कि शोता या पाठक के हिर्दे में पाए जाने वाले इस्थाई भाव जब कावव में वनित विभाव, अनुभाव और विविचारी भावों से सयोगत होते हैं तो जिस आनंद के निगूती होती है वही रस है रस के स्वरूप को समझने के लिए इसके उक्त अंगों की जानकारी आवश्यक है तो हम रस के अंग देखते हैं रस के चार प्रमुकंग हैं इस्थाई भाव विभाव अनुभाव और संचारी भाव या व्यविचारी भाव इस्थाई भाव किसे कहते हैं देखीए सहर्दियों के हर्दय में वास्ना रूप में इस्थित शाश्वत मनोविकार साहिति में इस्थाई भाव कहलाते हैं वैसे ही ये सुशुप्ता वस्ता में रहते हैं परन्तु अनुकूल प्रेणा पाकर जाग उठते हैं और पुष्ट होकर यही रस बन जाते हैं इस्थाई भाव नौ माने गए हैं और इनसे संबंधित रस भी नौ ही हैं लेकिन रती नामों की स्थाई भाव के आचारियों ने तीन भेद किये हैं कांता विश्यकरती अर्थात नर्नारी का पारस्वरिक प्रेम अपत्य विश्यकरती यानि संतान प्रेम और देवता विश्यकरती इश्वर प्रेम अता श्रंगार रस के अत्रिक्त वादसल्य और भक्ती रस को भी बाद के आचारिव ने जोड़ा और रसों की संख्या कुल 11 हो गई अपत्य विश्यक रती की रस रूप में परिणती सूर ने करके दिखा दी जिससे वादसल्य रस को एक स्वतंत रस की मानेता मिली इसी परकार गोश्वामी तुल्फी दास के कावे कौशल के फलस्वरूप धेवता विश्यक रती की भक्ती रस में परिणती होने से भक्ती रस भी एक स्वतंत रस माना जाने लगा इस परकार से 11 रस हो गए तो विबिन रस और उनके स्थाई भाव इस परकार हैं अब हम बड़ते हैं विभाव की ओरूप विभाव किसे कहते हैं विभाव वो हैं जो व्यक्ति वस्तु या परिसितियां इस्थाई भावों को जागरत या उद्दीप्त करती हैं उन्हें विभाव कहते हैं विभाव दो प्रकार के होते हैं आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव आलंबन विभाव होते हैं कि जिन व्यक्तियों या व वस्तु आदी का अवलम लेकर इस्थाई भाव अपने को प्रकट करते हैं उन्हें आलंबन विभाव कहते हैं। विभाव का एक उधान देखिए, शेर को देखकर शिकारी के हिर्दे में भय नामक इस्थाई भाव जाग जाए, तो इस भय का आलंबन शेर को कहा जाएगा, जंगल में राथ के सन्नाटे में शेर की दहाड सुमने के कारण शिकारी का भय उद्दीप्त हुआ, तो यह कर शिकारी भागने लगता है तो उसका भागना अनुभाव कहलाएगा इस्थाई भाव के जागरत होने पर स्वाभाविक अकृत्रिम अयत्ना जंग विकार को सात्विक अनुभाव कहते हैं ये स्वता प्रादूर भूत होते हैं इनके लिए आर्शय को कोई चेश्टा नहीं करनी पड़ती इन्हें रोका भी नहीं जा सकता सात्विक अनुभाव आठ मने गए हैं ये हैं इस्तंभ, स्वेद, रोमांच, स्वर्भंग, कंप, वैवर्ण, अश्रू और प्रले आंख, भौ, हाथ, आदि, शरीर के अंगों द्वारा जो चेश्टाएं की जाती हैं उन्ह ट्विकन भाव हैं। सकता है उपर दिये गए शिकारी को भाई लगते से में यह याद आ जाए कि इस स्थान पर शेर ने पहले भी एक शिकारी को खा लिया था तो उसका भाई और बढ़ जाएगा यह इसमिती जो आकर चली गई है संचारी भाव कहलाएगी आचारों संचारी भाव की संख्या 33 मानी है जो इस प्रकार है निर्वेद आवेग दैन्य श्रम मद जड़ता उग्रता मुः विवोध स्वप्न अपस्मार गर्व निद्रा अवहित्था उच्चुक्ता उन्माद मरण आलस से अमर्ष निद्रा इस्मृती मती व्यादी संत्रास लज् असूया विशाद धृती चपलता गलानी चिंता और वितर्ख तो इस प्रकार उपर्युक्त वणित विभाव अनुभाव और संचारी भावों के संयोग से इस्थाई भाव रस दशा को प्राप्त होता है और कावे या साहित में वणित विश्यवस्तु से पाठक या सहरद अब एक नजर विभिन रसों के उधारणों पर डाल लेते हैं देखिए इसे शंगार रस के सयोग शंगार व विव्योग शंगार के उधारणे हां प्रस्तुत के गए हैं वी रस का उधारण हासे रस प्रसों के बाद हम आते हैं चंद पर जैसा कि आप स्लाइड में देख रहे हैं चंद या कावे में चंद दोशों का आच्छादन करते हैं साथ ही इनसे कावे सौंदर में व्रिद्धी होती है और उसमें दीर्ग जीविता आती है वस्ता चंद एक लए विशेष के नुरूप वण या मात्राओं का नियम बंधन या धाचा है चंदों के बंधन के काण कविता में सौर लय इवं ताल का सौंदरित था संगीत आत्मक्ता आती है जो कावे की प्रमुक्षिष्टा है चंदों के प्रकार जैसा कि आप देख रहे हैं मूल्ता चंद दो प्रकार के होते हैं मात्रिक चंद जिन में मात्राओं की गणा द्वारा चंद का परदा चलता है वर्णिक चंद जिन में वर्णों या गणों की गिंती और क्रम द्वारा चंद निर्धारित होता है सब्सक्राइब सब्सक्राइब एर्द सम्मातिक संध्ट में विशम चरण और सम्चरण समान होते हैं पथाब पहला और तीसरा और मात्राओं की संख्या नहीं होते हैं इसलिए इने विशंम्मातिक चंद कहते हैं, वाड़िक चंदों में दो तरह के चंद होते हैं, तो सम्वाड़िक चंद होते हैं, जिनके हर चरण में वाड़ों की संख् millennials तथा गुण, आधिक अक्रम समान होता है और हर चरण में 26 से आउ से कम वाड़ जिसे कवित या घनाक्षरी भी कहते हैं, यह दूनों आते हैं, दंडग चंद, तो चंद में मात्राओं और गणों की जानकारी आपको कैसे हो, कुछ सिधान्त हैं, जिनकी चर्चा हम लोग करेंगे यहाँ पर, चर्ण पहले आप जान लीजए, प्रत्यग चंद चर्णों में विवाजित होता है, चाहे हो मात्रा चंद और वर्ण चंद, एक चर्ण में प्रया 4 चर्ण विटे हैं, लेकिन किनी किनी चंदों में 6 चर्ण भी उता हैं, जो से छप पए कुंडल या अधि में, वर्ण और मात के कि समय की मात्रा से है गूरु में लगू की अपेक्शा दूना समय समय लगता है इसलिए मात्रा गंद्णा में लगू की मात्रा होते हैं काधी युथा रूप अनुस्वार वाले वान गुरू होते हैं लेकिन इसमें न रखियेगा कि चंद्रबिंदु को आप गुरू मत कीजेगा चंद्रबिंदु वाले वान लगु माने जाते हैं विसर्ग वाले वान जैसे अन्ताकरण तो अन्ताकरण में जहां विसर्ग है वो वान गुरू माना जाता है कभी-कभी पाद या चरण की पूर्ती के लिए अन्त का वान गुरू माना जाता है हलंत वान गिने नहीं जाते किन्तों उनके पूर्व का वान गुरु हो जाता है तो अनुस्वार और चंद बिंदु में बहुत आपको इस पश्ट पता होना चाहिए कि अनुस्वार वान गुरु होते हैं अनुस्वार जिसके उपर होता है गणों को समझने के लिए निमलिखे सूत्र उपयोगी है यमाता राज भानसलगा इस सूत्र से आठ गणों का सुरूप ग्यांत हो जाता है जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह गण से लेके सागन तक है आठ गण लिखे हुए हैं और मात्रा के अनुसार इनके संकेत बगल में दिये हुए हैं कि इन में लगू और दीर्ग मात्राओं का क्रम क्या होता है और फिर सूत्र गत उधारन जो यमाता राज भानसलगा से यह लगातार तीन-तीन अगर आप एक-एक को छोड़के अगले तीन-तीन लेते रहें तो यह सूत्र गत उधान मातारा ताराज राजभ वा जिसे राम जी यह इनके सार्थक उधारने जभान, जलेश, भानस, भारत, नसल, नगर, सल गः शरिता प्रदर्शित करने के लिए रखा है ताकि आप गण की गणना है और अद्यना आप समझ सकें गती के बारे में आप जान लीजे पढ़ते समय कविता के इस्पष्ट सुखद प्रभाह को गती कहते हैं और यती किसे कहते हैं चंदों में विराम या रुकने के स्थनों को यती कहा जाता है अब कुछ चंदों के उधारन देखते हैं मात्रा चंद जो है जिनमें मात्राओं के आधार पर चंदों का निरधारन होता है उसमें बहुत प्रमुख चंद चौपाई है दोहा है जिसको हम यहां पर घटित करके प्रदर्शित करेंगे देखें चौपाई आपके सामने है जब जब हो ही धरम के हानी बाढ़ है यह दाम असूर अभिमानी यह चौपाई है तो चौपाई जो है यह सम मात्रिक छंद होता है इसमें चार चरण होते हैं और प्रतिक छंद में 16-16 कि दोः-चंद काकी है इसके पहले तीसरे चरण में 13-13 तथा दूसरे और चौथे चंद में 11-15 मात्राएं होती है और अंतमें गुरु लग होता है इसके संचरणों के अंतमें गुरु लगु होता है इसके लिए घौतों घ्रु दॉससे मेरी भाव बाधा हरो राधा-ना सरय में 11 मात्राइं हैं और ऑन्त में जोये देखिए गूरू το अजारोस मात्रिक टारवरां के और चंद चंडिया भी मात्रिक चंड है। इसमे 6 चरण होते हैं और प्रत्यक चरण में вес 14 मात्राये होती हैं। आदी में एक दोहा, और बाद में एक रोला मिलाकर कुंडलिया चंड बनता है। कुंडलिया का उधारन भी दिया हुआ है आपके पास। तो आप आवश्यक नहीं है कि जो पुस्तक में उधारन है उनी को लें आप ने जो पढ़ा हुआ है ऐसा भी कोई उधारन घटित करके आप उसको पढ़ सकते हैं उससे त्यारी कर सकते हैं अब वनद चंद का अधरन देखिए वनद चंद आपको पता ही है कि वनों के आधर पर गणों के आधर पर जिनकी गणना होती है वो वनद चंद कहलाते हैं अब वनद चंद के अधरन में देखते हैं इंद्रवज्रा इंद्रवज्रा का लक्षण है स्यात इंद्रवज्रा य इसमें 11 वर्ण होते हैं, यह देखें मैं जो नया गरंत विलोकता हूं, इसमें जो मात्रा लगी हुई है, यह कुल मिला के अगर आप गणना करें तो इसमें जिस प्रकार से मात्राएं हैं, उसमें अगर आप गणों को देखें तो इसमें दो तागन और एक जागन और उसके टो किकरम् से 11 वन हैं तो इस प्रकार इंद्रवज्रा का उदहरन है। इसी प्रकार से और भी वनत्चंद में आपको उदहरन दिये गाए हैं जो आपकी parts appustak में हैं ये प्राया वनवरत चंद में संस्कृत के चंद भी दिये हुएं लेकिन हिंदी में भी वनवरत होते हैं, हिंदी के वनवरतों में सवय्या और कवित प्रमुक हैं, इसमें 22 से लेके 26 तक वनवरत जो होते हैं, वो सवय्या कहलाते हैं, सवय्या में 4 चरण होते हैं, सम वनवरत सभाइवाब D सभा गुंदर और मतं ध्राम का बहुत प्रसेदर्णाइब जिसमें नाइका के सुंदरिका वनने कि कुंदन कोरंग फीको लगय जलके अति अंगन चारु गुराई आखिन में अलसानी चितोन में मंजु विलासन की सरसाई कोबिनु मोल विकात नहीं मतिराम लहे मुस्कान मिठाई ज्यों जो निहारी ये नीरे हुए नैननी तियों तिय ये जो चंद है ये मत्त गयंद या सुंदरी सवईया चंद है मत्त गयंद या सुंदरी का लक्षण होता है कि इसमें साथ भागण और अंतुमें दो गूरु के कहम से तेई सवान होते हैं तो ये मत्त गयंद या मलती सवईया का उधारन है और एक आपने तुलसी की कविता वली का बहुत सुंदर उधारण आपको यादोगा पुरुते निकसी रगवीर वदू धर धीर दिये डग में मगज़े जलकी भरी भाल कनी जलकी पुट सूख गए मधुराधर वे फिर बूज़ती है चलनों अब केतिक पण कुटी करेहो कित हुए तियकी लखी आतुरता पि देखे कि अखिया अतिचार उचली जल च्वे तो यह यह भी सवया का उधारण है और यह सुंदरी सवया का उधारण है सुंदरी सवया का लक्षण ही होता है कि इसमें आठ सगन और अंत में एक गुरु के करम से 25 वाण प्रत्य इसके चारों चरनों में होते हैं तो इस प्रकार से आप वण व्रत्तों के भी हिंदी उधारण देख सकते हैं, कवित और सवया ब्रज भाषा के बहुत प्रिये चंद हैं, सवया का अभी हम लोगों ने उधारण देखें, कवित जो होता है ये दंडक चंद के इंतरगत आता है, जो अभी मैंने पहले आपको कहते हैं, और इसका जो लक्षन है उसमें अभी बताया ही, कि 26 से अधिक वण होते हैं प्रतिक चरण में, इसका उधारण भी है, आप लोग जितने, आपने कवित जो पढ़े हैं, जैसे घनानंद के कवित पढ़े होंगे, आलम के कवित पढ़े होंगे, किसी कवी कवित अतनाकर का जो उधो शतक है, उसमें भी उन्होंने कवित पढ़े हो किया है, जो कवित आपको याद हो, उसको आप इस लक्षन पर घटित करके उसके उधारण के रूप में उसको याद कर सकते हैं, तो अब आते हैं अलंकारों पे, अलंकार कावी के शोभा कारक धर्म है, अलंकार जैसा कि आप देख रहे हैं, तीन तरह के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार, जहां शब्द के काण चमतकार आता है, वहां शब्दालंकार होता है, जहां अर्थ के काण रमनी इता आती है, वहां अर्थालंकार होता है, यदि एक ही इस्था इनका आप मद्धियन कर सकते हैं, कठिनाई आने पर मुबाइल पर या यूट्यूब पर कमेंट बॉक्स में लिख कर कूछ सकते हैं इस प्रकार हिंदी साहिती का इत्यास और साहिती परिशे नामक इस प्रश्ण पत्र पर आज हम लोगों ने चर्चा की इस संपूर पाठिकरम पर जो प्रश्ण बनते हैं, उनको भी मैं आपके समख्ष यहां प्रस्तूत कर रही हूँ सत्रान परीक्षा प्रश्ण पत्रों के दो नमूने भी यहां प्रदर्शित किये जा रहे हैं, जो आपकी तैयारी में साहिता करेंगे इनका भी आप स्क्रीन शॉट लेकर टैयारी में योग दे सकते हैं अपनी, तो आज के सत्र में चर्चा हम यही पर समाप्त करते हैं, आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार.